हरि ओम सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहे। तेजस्विनो अवदितमस्तु मा विदुष्वावहे। हे परमपिता परमेश्वर, आप हम दोनों गुरु शिष्यों की रक्षा करें, हमारा पोषण करें, हमें ऊर्जावान बनाएँ और हम जिस किसी ज्ञान की भी प्राप्ति करें, इससे हमारा जीवन ऊर्जा से भर जाए और इस ज्ञान के कारण से हमारे बीच में किसी प्रकार का कोई विद्वेष भी उत्पन्न न हो। Hello everyone, myself Santosh Choubey. Good good evening to all of you. We are discussing current affairs of fourteen March 2023. चौदह मार्च 2023 का CURRENT AFFAIRS हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, 13 मार्च 2023 भारत के कला प्रेमियों के लिए एक बड़ा ही सुखद दिवस रहा। एक सुखद समाचार भारत में आया। भारत की एक फिल्म जिसको आर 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 अर्थात रुद्रम रनम रुधिनम रोयर राइज एंड रिवोल्ट, यह जो फिल्म है, इस फिल्म ने अमेरिका की धरती पर अपनी सफलता का परचम लहरा दिया। और एक दूसरी फिल्म है जिस फिल्म का नाम है एलिफेंट विस्परर। इन दोनों फिल्मों को अलग अलग कैटेगरियों में ऑस्कर अवार्ड मिला हुआ है, मिला है। जैसा कि आपको जानकारी हो गई है कि आर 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 को उसकी, उसका जो गाना है नाटू नाटू, उसके लिए ओरिजिनल सॉन्ग के लिए उसको ये पुरस्कार दिया गया, जबकि शॉर्ट फिल्म की कैटेगरी में एलिफेंट विस्परर को ऑस्कर अवार्ड से नवाजा गया है। तो आज एक्चुअली बोर्ड नहीं होने की वजह से मैं क्वेश्चन लिख नहीं पाता हूँ, तो मैंने सोचा कि आज आपको कुछ अलग तरीके से मैं पढ़ाऊँ। कॉन्सेप्चुअली तो मैं आपको पढ़ाऊँगा ही, लेकिन मैं क्वेश्चंस के माध्यम से, क्वेश्चन आंसर के माध्यम से आपको पढ़ाऊँ तो शायद शायद ज़्यादा आपके लिए फ्रूटफुल भी हो और आपको अधिक से अधिक क्वेश्चंस भी मिल पाए। तो आइए हम लोग सबसे पहले पहले प्रश्न का की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न यह है कि जो ऑस्कर है, इसका जो फॉर्मल या औपचारिक नाम है वह क्या है? What is the formal name of Oscar?
मैं यहाँ पर आपके लिए विकल्प नहीं दे रहा हूँ, आप ऐसे ही अगर चाहो तो टाइप कर सकते हो। टाइम चूँकि कम है, इसकी वजह से मैं सीधे सीधे आंसर पे आता हूँ। देखिए, इसका जो फॉर्मल नेम है वह है academic motion picture of arts and sciences. Academic motion pictures of arts and sciences. अब यहाँ पे अगला प्रश्न बनता है कि from which year academic motion picture of art and sciences started to be called as Oscar. किस साल से इसको हम लोगों ने ऑस्कर कहना शुरू कर दिया? तो इसका सही आंसर है 1939, उन्नीस सौ उनतालीस। और क्यों इसको ऑस्कर कहना शुरू किया गया, इसके पीछे बहुत सारे लोगों की लॉजिक है, बातें हैं, किसी को भी इसके बारे में सही जानकारी नहीं है। और जो एकेडमी है उस, उस एकेडमी ने भी इसके बारे में मौन ही रखा है। तो उस कारण से मैं यहाँ पे आपको कुछ भी बताने में सही सक्षम नहीं हूँ, लेकिन इतना बता सकता हूँ कि उन्नीस सौ उनचालीस उनतालीस ईस्वी से इसको हम लोगों ने ऑस्कर कहना शुरू कर दिया। अगला प्रश्न है कि यह जो पंचानवेवा नाइन्टी फिफ्थ जो ऑस्कर का अवार्ड अभी घोषित किया गया, तो इसका पुरस्कार का जो वितरण है, यह पुरस्कार का वितरण कहाँ होता है, इसकी सॉरी इसकी घोषणा कहाँ होती है और इसका वितरण कहाँ होता है? तो आपके पास, आप इसको कमेंट बॉक्स में अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में आप टाइप करो। मैं बता दूं कि देखिए, शहर तो अमेरिका का लॉस एंजल्स है, लेकिन थिएटर है आपका डॉल्बी थिएटर। तो एंजल्स शहर जो आपका लॉस एंजल्स शहर है उसके डॉल्बी थिएटर में यह पुरस्कार का वितरण होता है। और यह पंचानवेवां पुरस्कार था। अगले, अगला इसमें आपके लिए प्रश्न है कि अभी तक बहुत सारी फिल्मों को अलग-अलग कैटेगरीज में यह पुरस्कार मिल चुका है। तो everything everywhere all at once, यह जो फिल्म को इस बार सात कैटेगरी में ऑस्कर अवार्ड मिला, इसके पहले 2013 में एक फिल्म को सात कैटेगरी में अवार्ड मिला था। हालांकि और भी कई फिल्में हैं जिनको अलग और इससे भी अधिक कैटेगरी में अवार्ड मिल चुके हैं, लेकिन 2013 के बाद किसी को नहीं मिला था। तो आपको बताना यह है कि इस फिल्म का नाम क्या है। तो मैं आपको बता दूं, इस फिल्म का नाम है ग्रेविटी। इस फिल्म का नाम है ग्रेविटी। अगला प्रश्न है आपके लिए कि भारत की अगर हम बात करें तो सबसे पहली बार भारत के किस फ़िल्म को ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया गया? ऑस्कर के लिए नॉमिनेट या नाम निर्देशित होने वाली पहली फ़िल्म का नाम क्या है? मुझे लगता है ये सब आप सब लोगों को जानकारी होगी, इसको आप टाइप करो। और यह फ़िल्म जो है, इस फ़िल्म का नाम है मदर इंडिया। महबूब अली खान ने इस फ़िल्म का निर्देशन किया था। हालाँकि यह फ़िल्म निर्देशित, यह फ़िल्म जो है और नॉमिनेट तो हो गई, लेकिन यह पुरस्कार जीतने में सफल नहीं हो पाई थी। अगला आपके लिए प्रश्न है कि नेक्स्ट क्वेश्चन कि जो भारत की की जनता है, भारत के लोग हैं, उनमें से किस व्यक्ति को सबसे पहली बार ऑस्कर का अवार्ड मिला? तो आप लोगों को जानकारी है कि यह व्यक्ति हैं भानु अथैया। लेकिन जल्दी से आप टाइप करो कि वो फ़िल्म कौन सी थी और यह वर्ष कौन सा था। तो फ़िल्म का नाम है गांधी और वर्ष है 1983 अर्थात उन्नीस सौ तिरासी। यह एक विदेशी फ़िल्म थी तो इस कारण से यह भारत के व्यक्ति माने जाएँगे, लेकिन भारत की फ़िल्म नहीं मानी जाएगी। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन यह है कि भारत के किस व्यक्ति को ऑस्कर ने एक स्पेशल अवार्ड दिया था उन्नीस सौ बानवे में? मैं चार विकल्प आपको दे, दे देना चाहता हूँ, लेकिन सवाल यह है, लेकिन यह है कि इसमें आपके पास टाइम बहुत कम है, तो मैं सीधे इसका आंसर पा जाता हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लेना। ये व्यक्ति हैं आपके सत्यजीत रे। उन्नीस सौ बानवे में सत्यजीत रे को उनके एक्सेलेंसी के लिए एक ऑनररी अवार्ड ऑस्कर ने उनको अलग से दिया था। अगला प्रश्न है कि स्लम डॉग मिलेनियर, जो जिसके लिए ए आर रहमान और गुलजार दोनों को सम्मिलित रूप से अवार्ड दिया गया था आपका ऑस्कर का, तो यह स्लम डॉग मिलेनियर किस वर्ष प्रकाशित हुई थी, किस वर्ष यह जो है इस फ़िल्म का प्रदर्शन किया गया था और इस फ़िल्म के डायरेक्टर कौन हैं, आप इसको टाइप कर दीजिए। मैं बता देता हूँ कि यह फ़िल्म 2009 में, में इस पब्लिश हुई थी। डायरेक्टर का नाम जो है आपको टाइप करना है, मैं इसके लिए आपको छोड़ देता हूँ। अगला प्रश्न है कि, कि 2023 में जो फ़िल्म विस्परर, एलिफेंट विस्परर को शॉर्ट फ़िल्म में बेस्ट फ़िल्म के लिए अवार्ड दिया गया, तो आपको ये बताना है कि इसमें से जो दो व्यक्ति इसमें मुख्य रूप दो व्यक्ति हैं, पहले का नाम है कृतिका गोंजाल्विस और दूसरे व्यक्ति हैं आपका गुणिता मुंजा। तो इनमें से किसे इसके पहले भी उनकी फ़िल्म को नॉमिनेट किया गया था ऑस्कर के लिए, और मुझे लगता है कि आपको इसके बारे में जानकारी है, वो व्यक्ति कोई और नहीं और उस व्यक्ति का नाम है आपका गुनीत मोंगा। तो ये तो ऑस्कर की कहानी है, ख़त्म हो गई। बस चलते चलते लास्ट में एक प्रश्न मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए, ऑस्कर दुनिया के लिए एक ऐसा अवार्ड है जो हर कोई एक फ़िल्म बनाने वाला जो व्यक्ति है या फ़िल्म में भाग लेने वाला व्यक्ति है, वह ज़रूर अपने जीवन के सपने में सोचता होगा कि उसकी फ़िल्म को ऑस्कर मिले या उसे ऑस्कर मिले। तो मैं आप, मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए, ऑस्कर का जो अवार्ड है ये इसलिए ज़्यादा इसका इतना महत्व है क्योंकि लगभग दुनिया के सात हज़ार इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वे इसके नॉमिनेशन प्रोसेस में भाग लेते हैं और निश्चित रूप से एक बहुत ही इम्पार्शली, मतलब बहुत ही पारदर्शी तरीके से, बहुत ही आ, मैं कहना चाहूँगा कि भेद जो है वह निष्पक्ष तरीके से यहाँ पर व्यक्तियों का चुनाव होता है। इसलिए ऑस्कर का बहुत ज़्यादा, बहुत अधिक इम्पोर्टेंस या महत्व है। हालाँकि इसमें व्यक्ति को अगर राशि की बात की जाए तो कोई भी राशि नहीं मिलती, सिर्फ एक पदक मिलता है जो साढ़े तेरह इंच का होता है और वह कॉपर के ऊपर, उसमें कांसा जो होती होता सॉरी, उसके ऊपर जो है सोने का लेप लगा होता है। चलिए हम लोग अगले प्रश्न पे आते हैं। वो प्रश्न आपका जो है इकोनॉमिक्स से अर्थव्यवस्था संबंधित है और मैं समझता हूँ कि आप लोगों ने समझ लिया होगा कि मैं किस मुद्दे पे बात करने वाला हूँ। देखिए, चाणक्य ने कहा था कि every organ of the state are important but finance should be given the utmost importance. राज्य के जितने भी अंग हैं सभी महत्वपूर्ण हैं, लेकिन वित्त पर सबसे अधिक ध्यान दिया जाना चाहिए। तो हम लोग अगला जो प्रश्न बनाने जा रहे हैं वो आपका वित्त से संबंधित है। देखिए, अभी आप लोगों को जानकारी हो गई होगी कि अमेरिका की का एक बहुत बड़ा बैंक जो दिवालिया हो गया, बैंक को डिफंक्ट कर दिया गया, बैंक को भंग कर दिया गया है, जिससे बहुत सारे लोग जो है वो चिंतित हो गए हैं। बहुत सारे जो डिपॉजिटर हैं उनको चिंताओं ने घेर लिया है और दुनिया के जो आर्थिक जानकार हैं उनका यह कहना है कि इस बैंक के दिवालिया होने का असर कहीं और दुनिया के अन्य देशों की अर्थव्यवस्थाओं पर भी न पड़े। हालाँकि अमेरिका के बाज़ार पर इसका कोई प्रभाव अभी तक देखा नहीं गया, बल्कि अमेरिका के बाज़ार में और भी उछाल है। तो मैं यहाँ पर कुछ प्रश्न आपके लिए बना कर लाया हूँ। सबसे पहला प्रश्न यह है कि जो यह अमेरिका की सिलिकॉन वैली बैंक है, यह सिलिकॉन वैली बैंक अमेरिका के किस राज्य में स्थित है? ए, आपको यहाँ पर विकल्प दे रहा हूँ मैं, A Texas, B Ohio, C California और डी इनमें से कोई भी नहीं। आप जल्द से अपना आंसर यहाँ पे टाइप करें। तो मैं समझता हूँ कि आप लोगों ने सही आंसर टाइप कर लिया होगा। इसका जो सही आंसर है वह है कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया को सिलिकॉन घाटी भी कहा जाता है, सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है। तो वहाँ पर जो बैंक है सिलिकॉन वैली बैंक। अगला प्रश्न है कि यह जो सिलिकॉन वैली बैंक है यह किस प्रकार की बैंक थी? A national bank, B federal saving bank, C chartered bank और डी इनमें से कोई भी नहीं। आप अपना आंसर इसमें टाइप करिए। तो मैं समझता हूँ समझता हूँ कि आप लोगों ने अपना यहाँ पर सही आंसर टाइप कर लिया होगा। देखिए, यह जो सिलिकॉन वैली बैंक है यह एक चार्टर्ड स्टेट बैंक है। चार्टर्ड स्टेट बैंक का मतलब यह है कि इसको अमेरिका के कानून के माध्यम से बनाया तो जरूर गया है, लेकिन यह केंद्रीय कानून के माध्यम से बना हुआ बैंक नहीं है, बल्कि राज्य ने इस राज्य के कानून के माध्यम से इस बैंक को बनाया गया। जब राज्य के कानून के माध्यम से बैंक बनाए जाते हैं तो इस इस बैंक को कहा जाता है चार्टर्ड स्टेट बैंक। तो यह सिलिकॉन वैली जो है यह एक चार्टर्ड स्टेट बैंक है जो कैलिफोर्निया राज्य के कानून के माध्यम से इस बैंक की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न यह है कि यह जो सिलिकॉन वैली बैंक है, इस बैंक का, बैंक के स्थापना के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? ए, जो स्टार्टअप हैं उनको लोन प्रदान करना, बी स्टार्टअप के की जो जमा है उसको अपने पास सुरक्षित करके रखना, सी अमेरिका की अर्थव्यवस्था में जो कमर्शियल बैंक हैं उन कमर्शियल बैंक को सॉफ्ट लोन प्रदान करना और डी इनमें से कोई भी नहीं। तो मैं बताना चाहूँगा कि इसका जो मुख्य उद्देश्य था इस बैंक का, उस बैंक का मुख्य उद्देश्य था कि यह जो स्टार्टअप करने वाले लोग हैं, जो लोग अपना बिजनेस शुरू कर रहे हैं, उनको यह बैंक लोन देगी। और इस बैंक ने बाद में क्या किया, इस बैंक ने उन लोगों के डिपॉजिट को भी अपने पास रखना शुरू कर दिया किया जिन लोगों, जो लोग स्टार्टअप कर रहे थे। और ये बैंक बहुत अच्छे तरीके से चल भी रहा था, लेकिन जब अमेरिका की केंद्रीय बैंक, जिसका फेडरल बैंक ऑफ अमेरिका कहा जाता है, जब उसने क्या किया, बैंक रेट बढ़ा दिया। देखिए बैंक रेट क्या होता है, बैंक रेट वह दर है जिस पर केंद्रीय बैंक कमर्शियल बैंक को लोन देते हैं। और जब जाहिर सी बात है कि केंद्रीय बैंक अधिक ब्याज दर पर लोन देगी। तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर क्या होगा कि मुद्रा का जो प्रवाह है, मनी की जो सप्लाई हो बाज़ार में कम हो जाएगी और जब बाज़ार में मनी की सप्लाई कम होगी तो ऐसी स्थिति में जो लोग होंगे लिक्विडिटी मार्केट में कम होगी और लिक्विडिटी मार्केट में कम होगी तो जो डिपॉजिटर होंगे वो वहाँ से पैसे निकालेंगे। तो ऐसा ही हुआ, जो वहाँ पर स्टार्टअप कर रहे थे लोग, उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहाँ से पैसे निकाले और जब पैसे निकाले तो पैसे निकालने के कारण से उस बैंक को बहुत सारे अपने बॉन्ड बेचने पड़ गए और जिस कारण से जब बॉन्ड उसने बेचा तो उसे बहुत घाटा हुआ। तो मैं यहाँ पर मेरा प्रश्न यह है कि कितने करोड़ का घाटा इस बैंक को हो गया था जिस कारण से यह बैंक दिवालिया हो गई। ए दस हज़ार करोड़, बी पंद्रह हज़ार करोड़, सी बीस हज़ार करोड़ और बी पच्चीस हज़ार करोड़। तो यहाँ पर मैं समझता हूँ कि आपने सही आंसर टाइप कर लिया हो गया। इसका सही आंसर है इस बैंक ने कुल 21 बिलियन और डॉलर के उसने अपने बॉन्ड बेचे, जिस कारण से उसको पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए की का नुकसान हो गया और इस कारण से ये बैंक जो है वह पूरी तरीके से अस्त व्यस्त हो गई और अमेरिका की सरकार को इस बैंक को बंद करना पड़ गया। अगला प्रश्न है कि यह जो यह जो बैंक है आपका सिलिकॉन वैली बैंक, इस सिलिकॉन वैली बैंक के साथ में में अमेरिका के एक और बैंक को भी बंद कर दिया गया, उस बैंक का नाम क्या है? इसको आप कमेंट बॉक्स में बिना किसी ऑप्शन के टाइप करें और तब तक आप टाइप करिए, तब तक हम लोग अगले प्रश्न पे आ जाते हैं और आपके इस प्रश्न के बाद मैं इसका आंसर बता दूंगा आपको। चलिए अभी आंसर बता देता हूँ। इस बैंक का नाम है सिग्नेचर बैंक। और लास्ट में आ, मैं आ, आपको इस से एक क्वेश्चन और आपसे मैं पूछना चाहूँगा और वो प्रश्न यह है कि जो सिलिकॉन वैली बैंक है यह एक स्टार्टअप बैंक थी। इस बैंक को बॉन्ड बेचने के कारण से इस बैंक को घाटा हो गया, बैंक डूब गई। लेकिन आपको यह बताना है कि क्या यह अमेरिका की बहुत बड़ी बैंक थी या बहुत छोटी बैंक थी? तो अगर हम लोग जमा पूंजी के आधार पर बात करें तो यह अमेरिका की कौन सी बैंक है? ए बारहवीं बैंक, बी सोलहवीं बैंक, सी अठारहवीं बैंक और डी बीसवीं बैंक। तो इसका सही आंसर है कि यह अमेरिका की अठारहवीं जमा पूंजी के आधार पर सबसे बड़ी बैंक थी। तो यह आपका दूसरा जो था वो खत्म हो गया। भाई हम लोग क्वेश्चन हम लोग तीसरे पॉइंट पे आते हैं।
देखिए, कल भारत के राज्यसभा में लोकसभा से पारित किया गया एक बिल आया है, जिस बिल का नाम है schedule tribe 1950 order amendment order bill 2022। अनुसूचित जनजाति आदेश अधिनियम संशोधन अधिनियम 2022 का यह बिल तो कल ही राज्यसभा में आया। तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि मैं इसके संबंधित आपसे प्रश्न पूछूँगा। चलिए हम लोग एक एक करके हम लोग यहाँ पर प्रश्नों पर बात करते हैं। सबसे पहले मैं प्रश्न पूछना चाहूँगा कि इस बिल का संबंध भारत के किस राज्य के कुछ जाति, कुछ जनजातियों को अनुसूचित जनजातियों के रूप में चिन्हित करने के लिए लाया गया है। A Karnataka, B Rajasthan, C Chhattisgarh, D इनमें से कोई भी नहीं। आप अपने विकल्प टाइप करें। तो निश्चित रूप से आपने इसका आंसर बता दिया होगा। इसका आंसर है छत्तीसगढ़। दूसरा प्रश्न यह है आप, आपसे कि जो अनुसूचित जातियां और जनजातियां हैं, इन्हें भारत के किस व्यक्ति के द्वारा इन्हें अनुसूचित जाति या जनजातियों की लिस्ट में शामिल किया जाता है? ए भारत के राष्ट्रपति, बी भारत के प्रधानमंत्री, सी केंद्रीय मंत्रिपरिषद और डी भारत की संसद। आप अपने आंसर टाइप करें। तो निश्चित रूप से आपने इसका सही आंसर टाइप कर लिया होगा। इसका सही आंसर है भारत के राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 341 में अनुसूचित जातियों को और 342 में अनुसूचित जनजातियों को चिन्हित करने का, उनको शामिल करने का अधिकार दिया गया है। हालांकि भारत की संसद का अधिकार है कि राष्ट्रपति जो ऑर्डर लाएंगे उस ऑर्डर को वह भारत की संसद जो है उसमें जो भी अनुसूचित जाति जनजातियों को चिन्हित कर किया जाएगा उसको वह उसमें शामिल करने या उसको इनकार करने का अधिकार जो है भारत की संसद के पास होगा। लेकिन उसमें शामिल करने का जो कार्य है वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है। अगला प्रश्न यह है कि, कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों जनजातियों की परिभाषाएं दी गई हैं? तो इसका सही आंसर आप टाइप करिए अनुच्छेद तीन सौ बासठ, अनुच्छेद तीन सौ चौंसठ, अनुच्छेद तीन सौ छियासठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। तो निश्चित रूप से आपने इसको टाइप कर लिया होगा। इसका सही आंसर है अनुच्छेद तीन सौ छियासठ। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छियासठ में कुल तीस परिभाषाएँ दी गई हैं अलग अलग परिभाषाएँ दी गई अनुसूचित जातियों की परिभाषाएँ, जनजातियों की परिभाषाएँ, जीएसटी की परिभाषा, एंग्लो इंडियन की परिभाषा। तो इसी अनुसूचित जाति, जनजातियों की परिभाषा भी दी गई है और परिभाषा में यही कहा गया है कि अनुसूचित जाति, जनजाति उन्हें सही माना जाएगा, अनुसूचित जाति उसे माना जाएगा जिसे भारतीय संविधान का अनुच्छेद 341 में राष्ट्रपति चिन्हित करेंगे और जनजाति उन्हें माना जाएगा जिसे भारत के राष्ट्रपति अनुच्छेद 342 के माध्यम से चिन्हित करने का काम करेंगे। 1950 में भारत की संसद ने, सॉरी, भारत के राष्ट्रपति के एक आदेश के द्वारा, एक आदेश के द्वारा एक नियम बनाया, कानून बनाया गया था जिसका नाम है अनुसूचित जाति आदेश 1950, अनुसूचित जनजाति आदेश 1950। अगला प्रश्न है कि जिन छत्तीसगढ़ के जिन आदि, जिन आदिवासी भाइयों को इसमें अनुसूचित जनजाति में चिन्हित, अनुसूचित जाति में शामिल करने की बात की गई है, इनमें से कौन सी आदिवासी लोग हैं जो इसमें शामिल नहीं हैं? ए सावनारा, बी धनुवार, सी गोंड और डी किसान। मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसका सही आंसर टाइप करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि देखिए, धनवार भी इस लिस्ट में शामिल किया जा रहा है, इस लिस्ट में सायोनारा को भी शामिल किया जा रहा है, किसान भी एक ट्राइब है, लेकिन मुंडा जो है वह छोटानागपुर की मुख्य रूप से जनजाति है, यहाँ पर इसको शामिल नहीं किया जा रहा है क्योंकि वो यहाँ की जनजाति है ही नहीं। आइए अब हम लोग अगले प्रश्न पे आते हैं। देखिए, जो आवश्यकता का सोपान सिद्धांत है, नीड हायरार्की थ्योरी, यह कहता है कि मानव के जीवन की कुल चार ज़रूरतें होती हैं या मानव के जीवन के कुल चार सोपान होते हैं। पहला होता है, पहली जो मानव के मानव के जीवन की ज़रूरत है वह है फिजियोलॉजिकल नीड, मतलब शारीरिक आप उसका शारीरिक आवश्यकता। दूसरा है उसका सोशल सिक्योरिटी, तो सिक्योरिटी नीड अर्थात सुरक्षा की ज़रूरत। तीसरी जो है उसका सोशल नीड है, समाजी ज़रूरत है। और चौथा है सेल्फ स्टेबलाइजेशन, मतलब खुद को पहचानना। तो यहाँ पर जो एक सेक्स की बात है, अभी भारत की, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने, भारत के माननीय न्यायालय ने इस पर जो होमोसेक्सुअलिटी है इसके बारे में भारत की सरकार से उसके विचार मांगा है कि आखिर जो होमोसेक्सुअलिटी है उस होमोसेक्सुअलिटी को में जो लोग इंगेज्ड हैं, उन्हें क्यों ना विवाह करने का अधिकार दिया जाए। हालाँकि भारत की सरकार ने इस पर अपना विचार जो है वो अब न्यायालय में प्रस्तुत कर दिया है। तो मैं यहाँ पे आपसे प्रश्न, आप, मैंने आपके लिए यहाँ पर बना रखा है। सबसे पहला यहाँ पर प्रश्न यह है कि भारतीय, भारत, भारतीय दंड संहिता की वह धारा कौन सी है जिसमें बाई, जिसमें होमोसेक्सुअलिटी को एक अपराध घोषित किया गया था। ए सेक्शन 370 मतलब अर्थात 370, बी है सेक्शन धारा 377, सी है धारा चार सौ संतानवे और डी है धारा चार सौ अंठानवे। आपको अपने आंसर, मैं समझता हूँ कि सभी लोगों ने इसका सही आंसर टाइप कर दिया होगा। तो निश्चित रूप से इंडियन पिनल कोड आईपीसी की धारा यह 370 है। देखिए, इंडियन पिनल कोड भारतीय दंड संहिता और इसमें कुल 511 सेक्शंस हैं और इसमें अपराध की परिभाषा दी गई है और साथ ही साथ जो व्यक्ति अपराध करते हैं उन अपराधियों के इसमें दंड के प्रावधान भी किए गए हैं। तो उन जो सतत, जो तीन सौ सत्तर आपका सेक्शन नंबर तीन सौ सतहत्तर है, उसमें यह प्रावधान था कि अगर कोई व्यक्ति होमोसेक्सुअलिटी करता है, पुरुष पुरुष के साथ, स्त्री स्त्री के साथ, तो ऐसे लोगों को दंडित किया जाएगा, उनके लिए दस वर्षों तक के कारावास की सज़ा थी। हालाँकि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने क्या किया, इसको डिक्रिमिनलाइज कर दिया अभी कुछ साल पहले। तो अगला प्रश्न आपके लिए बनाया गया है कि वह कौन सा वर्ष है जिस वर्ष भारत के माननीय न्यायालय ने इंडियन पिनल कोड भारतीय दंड संहिता की धारा 377 को गैर आपराधिक घोषित कर दिया। ए विकल्प है ए 2016, बी है 2017, सी है 2018 और डी है 2019। आप अपने आंसर आंसर बॉक्स में टाइप करें। तो मैं समझता हूं कि आपने सही आंसर टाइप कर लिया होगा। इसका सही आंसर है सी, मतलब 2018। 2018 में नवजोत सिंह बनाम जो भारत संघ का वाद था, उसमें भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने यह कह दिया कि होमोसेक्सुअलिटी को हम प्रोत्साहन तो नहीं दे सकते, लेकिन यह जो सेक्स है वह मानव के जीवन की आवश्यकता है और कोई व्यक्ति जो एडल्ट है अगर समझदारी के साथ किसी के कंसेंट के साथ में अगर वह वह जो है वह सेक्स कर रहा है तो निश्चित रूप से उसे अपराध नहीं माना जाना चाहिए और अगर वो बालिग है और उसको स्मृति है तो उसको अपराध नहीं माना जाना चाहिए। और इस प्रकार से होमोसेक्सुअलिटी को कहा गया कि उसके लिए दंड नहीं दिया जाएगा। अभी मुद्दा यह आया है कि क्या जो लोग होमोसेक्सुअलिटी में इन्वॉल्व होते हैं क्योंकि उसको फंडामेंटल राइट्स मान लिया गया एक तरीके से कि सेक्स मानव का एक फंडामेंटल राइट्स है, चॉइस का अधिकार भी मानव को है यहाँ पर। अब यहाँ पे सवाल यह है कि जो लोग होमोसेक्सुअलिटी करते हैं, क्या उनको शादी विवाह करने का अधिकार होने चाहिए क्या? तो इसके लिए एक संवैधानिक बेंच बैठाई जाएगी जिसकी सुन, जिसके माध्यम से अप्रैल 2023 में इसकी सुनवाई की जाएगी और माननीय न्यायालय तब उसमें अपना फैसला दे पाएगी कि वास्तव में ऐसा किया जाना चाहिए, ऐसा जो है इसकी अनुमति कानून के माध्यम से दी जा सकती या अनुमति नहीं दी जा सकती। अब हम लोग लास्ट प्रश्न पे आते हैं, लास्ट लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो, आपको जानकारी है कि भारत की जो रेलवे है यह दुनिया का एक बहुत बड़ा रेलवे नेटवर्क है। तो अभी भारत के लिए एक बड़ा ही सुखद समाचार है, Guinness Book of World Records में भारत ने रेलवे के क्षेत्र में अपना नाम दर्ज कराया है। तो यहाँ पर जो जिसके लिए नाम दर्ज हुआ है वो जानकारी आप लोगों को है। तो मैं आपसे यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा हूँ, आप क्वेश्चन का आंसर आप देंगे। इसमें पहला आपके लिए मैंने क्वेश्चन बना रखा है। सबसे पहला क्वेश्चन तो यहाँ पर यह है कि जो जिस प्लेटफॉर्म जिस प्लेटफॉर्म का नाम है आपका सिद्ध रूठम, सिद्ध रूट रेलवे स्टेशन, तो ये जो सिद्ध रूट रेलवे स्टेशन जो हुबली ज़िले में है, इस रेलवे या रेलवे स्टेशन का कौन सा प्लेटफॉर्म दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है? प्लेटफॉर्म नंबर चार, प्लेटफॉर्म नंबर छः, प्लेटफॉर्म नंबर आठ, प्लेटफॉर्म नंबर दस। आप अपने आंसर टाइप करें। तो मैं समझता हूँ कि आपने इसका सही आंसर टाइप कर लिया होगा। इसका सही आंसर है प्लेटफॉर्म नंबर आठ। जो सिद्धरूट आपका यह प्लेटफॉर्म या रेलवे स्टेशन है, जिसको पहले हुबली रेलवे स्टेशन कहा जाता था, तो यह हुबली रेलवे स्टेशन जिसको सिद्धरूट रेलवे स्टेशन कहा जाता है, तो यह जो रेलवे स्टेशन है, इस रेलवे स्टेशन को का प्लेटफॉर्म नंबर एट जो है वह दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म हो चुका है। इसकी जो लंबाई है यह लगभग है 1.5 मीटर, लगभग डेढ़ किलोमीटर है। इसके पहले यह रिकॉर्ड था आपके गोरखपुर के रेलवे स्टेशन को, के प्लेटफॉर्म को, लेकिन अब यह दूसरे नंबर पर हो गया है। इसकी लम, कुल लंबाई 1.33 किलोमीटर है। अगला प्रश्न है कि भारत का और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है? A Kerala, B Karnataka, C Paschim Bengal, D Uttar Pradesh. आप अपने आंसर आंसर बॉक्स में टाइप करें।
तो मैं आपको बता दूँ कि इसका जो सही आंसर है वो आपको जानकारी हो गई होगी। इसका सही जो आंसर है वह है केरल राज्य। केरल राज्य का जो कोवालम रेलवे स्टेशन है, वहाँ का प्लेटफॉर्म भारत का नहीं, दुनिया का तीसरा सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है, जिसकी कुल लंबाई 1.1 किलोमीटर के बराबर है। चलते चलते एक और प्रश्न, जब रेलवे की बात आई है तो तो भारत का रेलवे जो ट्रैक है उसकी लंबाई के आधार पर भारत का रेलवे नेटवर्क दुनिया का किस नंबर का नेटवर्क है? ए तीसरे नंबर का, बी चौथे नंबर का, सी पहले नंबर का, डी दूसरे नंबर का। आप अपने आंसर टाइप करें और मुझे लगता है कि आपने इसका सही आंसर टाइप कर लिया होगा। इसका सही आंसर है भारत का रेलवे नेटवर्क लगभग अड़सठ हज़ार किलोमीटर की लंबाई के साथ दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है। दुनिया का सबसे बड़ा railway network United States of America का है, जिसकी लंबाई दो लाख बीस हज़ार किलोमीटर के आसपास है। दूसरे नंबर पर चीन है, तीसरे नंबर पर कनाडा है और चौथे नंबर पर भारत है। तो आज की क्लास यही तक, और मैं आपको बता दूं कि बहुत जल्द मैं आ, आ, वहाँ पहुँच जाऊँगा जहाँ पर मेरे पास बोर्ड होगी और मैं आपको जनरल स्टडी हर सारे विषय जो भी आपके वनडे एग्जाम में जो भी विषय आते हैं सारे विषय मैं पढ़ाऊँगा आपको। और आप यकीन करो कि आपको किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर बैठे बैठे मैं आपकी सारी तैयारी कराऊँगा, चाहे वो मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे जीएस हो, सारे विषय आप इतना यकीन करो। और पूरे अधिकार के साथ मैं कहता हूँ कि अभी बहुत सारे विद्यार्थी मेरे बारे में सिर्फ यही जानते हैं कि सर जीएस पढ़ा सकते हैं, लेकिन आपको जानकारी है कि मैं एमएससी हूँ और साथ ही साथ मैंने सीडीएस के एग्ज़ाम की तैयारियाँ भी की थी। तो मेरा जो वनडे के एग्ज़ाम के लिए मैं मैथमेटिक्स पूछा था, उस पर मेरा बहुत अच्छा कमांड है। तो मैं बहुत जल्द ये सारी क्लासेस जैसे बोर्ड मेरे पास आ जाएगी मैं लेकर के आऊँगा, आपको घर बैठे बैठे मैं तैयारी कराऊँगा। एक एजुकेशन रेवोल्यूशन, वैसे विद्यार्थी जो पैसे के अभाव में अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, मैं वादा करता हूं कि मैं उनकी पढ़ाई को कंटिन्यू कराऊंगा। Thank you very much everyone. जाते जाते मैं एक बार फिर से कहूँगा आप लोगों से कि एक बार अपने नेत्रों को बंद करें और यह जो ऋग्वेद और यजुर्वेद दोनों का यह जो मंत्र है, जिसको महामृत्युंजय मंत्र कहते हैं, इस मंत्र का एक बार मेरे साथ गान कर लें। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्युमोक्षे मामृतात्।
Om Shanti Shanti Shanti. Thank you everyone.